दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्त, हम O connect के सफल लॉन्चिंग का इंतजार कर रहे हैं एंड इंतजार कर रहे हैं referral link, pay plan and package plan का। क्यों हम वेट कर रहे हैं इसका? क्योंकि इसी प्रोसेस के बाद हमें गोल्डन एप्पल मिलने हैं, जिसका हम सभी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। क्योंकि ये लगभग सभी फाउंडर्स को पता है कि ये सारे प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद ही हम गोल्डन एप्पल मिलने का उम्मीद कर सकते हैं। दोस्त, यह सही बात है कि अधिकांश फाउंडर्स Onpassive ज्वाइन होने से पहले से ही काफी तकलीफों में जी रहे हैं। शायद इसीलिए वे चाहते हैं कि अगर जल्दी से एप्पल मिलने शुरू हो जाते हैं तो तकलीफें कुछ दूर होती। और इन बातों को लीडर्स भी समझ रहे हैं एंड सीईओ मिस्टर एस भी समझ रहे हैं। उन्हें पता है कि Onpassive को फाउंडर्स एक संजीवनी के रूप में देख रहे हैं, जो उन्हें एक नया जीवन, एक नई जिंदगी प्रदान करने वाला है, उनके बदरंग से जीवन में खूबसूरत रंग भरने वाला है। दोस्त, सुख भी उसे ही नसीब होते हैं जो दुखों से लड़ने का साहस रखता है। बिना दुखों से लड़े तो सुख मिलने का कल्पना भी नहीं किया जा सकता। आप किसी भी सफल इंसान का सक्सेस स्टोरी उठाकर देख लीजिए, कितने चुनौतियों का सामना करने के बाद, कितने तकलीफों से लड़ने के बाद तब जाके उसने सफलता हासिल करी है। बैठे बिठाए नहीं मिल गया है उसे कामयाबी, इसके लिए बहुत कुछ करने पड़े हैं उसे, बहुत कुछ सहने पड़े हैं उसे, तब उस मुकाम पर पहुंचा है वो। हमें भी जो कामयाबी मिलने जा रही है वह बस यूं ही बैठे बिठाए नहीं मिल रहा हमें, इसके लिए हमने भी बहुत कुछ किया है, बहुत कुछ सहा है, तब जाके इस कामयाबी को हासिल करने जा रहे हैं हम। अधिकांश फाउंडर्स तो काफी एक्साइटेड हैं अपनी सफलता को काफी करीब देख के, बट कुछ फाउंडर्स अभी भी ऐसे हैं जो ये सोच रहे हैं कि कहीं 2021 एंड 2022 जैसे ही इंतजार करते करते 2023 भी ना निकल जाए। कुछ फाउंडर्स फरवरी मार्च से अप्रैल तक में भी एप्पल मिलने का उम्मीद कर रहे हैं, तो कुछ फाउंडर्स का अभी भी ये कहना है कि 2023 भी बीत जाएगा तब भी शायद एप्पल नसीब नहीं होगा हमें। जितने मुंह उतनी बातें, कौन किसे मना कर सकता है। मुझसे भी फाउंडर्स द्वारा सवाल किए जाते हैं, सर आपको क्या लग रहा है, क्या मार्च अप्रैल आते आते हम उम्मीद कर सकते हैं एप्पल मिलने का? अब भाई मैं क्या जवाब दूं उन्हें, मुझे खुद सोचना पड़ता है, क्योंकि 2021 से लेकर 2022 तक में एप्पल मिलने को लेकर कई बार हमारे लीडर्स भी कह चुके हैं और उसे ही सुनकर हम लोग भी प्रमोट कर दिए फील्ड में। इस बीच होने को तो Onpassive में बहुत कुछ हुआ, बहुत सारे बदलाव हुए, बट एप्पल तो नहीं मिले किसी को। जो लीडर्स 2021-22 में यह कहते नहीं थकते थे कि नेक्स्ट मंथ बहुत बड़ा होने वाला है, वह हिस्टोरिकल मंथ होने वाला है, बहुत जल्दी एप्पल मिलेंगे हमें, क्योंकि फाउंडर्स को हमारे इंडियन लीडर्स पर काफी भरोसा है, इसलिए उनकी बातों को वे दिल से भरोसा करते थे। अब वही लीडर्स बहुत सोच संभल कर बातें रखते हैं कि कहीं मैं कुछ कह दूं और वो उस समय तक नहीं हुआ तो फिर मेरे शब्द के गरिमा नहीं रह जाएंगे। शायद यही सोच के कोई भी लीडर्स एप्पल के रिगार्डिंग कोई मंथ या फिक्स डेट नहीं बताते हैं, बस ये कह देते हैं कि वेट करिए, पेशेंस रखिए, बहुत जल्दी बहुत कुछ होने वाला है। अब बहुत सारे फाउंडर्स बहुत जल्दी और बहुत कुछ का मतलब नहीं समझ पाते हैं, क्योंकि ये शब्द वे सैकड़ों बार से भी अधिक बार सुन चुके हैं।
वे अब कुछ होने का एक एग्जैक्ट फिक्स टाइमिंग सुनना चाहते हैं। अभी कुछ ही महीने पहले की बात है, 20 नवंबर तक सब कुछ होने का समय सीमा निर्धारित हुआ था। इससे खुद हमारे सीईओ भी अनाउंसमेंट किए थे एंड हमारे लीडर्स भी इस डेट को काफी प्रमोट किए थे, लेकिन जैसी उम्मीदें थी फाउंडर्स को वैसा कुछ खास नजर नहीं आया उन्हें, क्योंकि वे तो एप्पल के आने का इंतजार कर रहे थे। हालांकि उस पीरियड में जो Onpassive में हुआ वह वाकई ऐतिहासिक था। कंपनी के बिना कोई प्रोडक्ट लॉन्च हुए उसके एडवर्टीजमेंट फीफा वर्ल्ड कप में बीआईएन स्पोर्ट्स जैसे प्रतिष्ठित चैनल द्वारा होना यह साधारण बात नहीं है। दोस्त, एप्पल भले हमें अभी तक नहीं मिले, बट इसके मिलने के सारे रास्ते खुलते चले गए। Data centre, innovative labs, Burj Khalifa में ऑफिस, वहां हमेशा लाइव स्ट्रीमिंग शो होना और सबसे धमाकेदार सरप्राइज तो हमें सीईओ मिस्टर एस ने दुबई में मेट्रो स्टेशन का 10 सालों का एग्रीमेंट करके दे दिया। O connect लाइव होने के लिए दिन रात हमारे टेक्निकल टीम लगे हुए हैं। एक तरह से हमें एप्पल मिलने के सारे रास्ते जो अवरुद्ध नजर आ रहे थे वो सभी के सभी क्लियर होते जा रहे हैं। अब आते हैं फाउंडर्स द्वारा किए गए सवाल पर कि क्या मार्च अप्रैल तक भी हम एप्पल मिलने का इंतजार कर सकते हैं या इसके लिए 2024 का इंतजार करना पड़ेगा। दोस्त, इसके रिगार्डिंग अभी कुछ भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुए हैं, बट जैसे हर किसी को स्वतंत्रता है अपनी राय व्यक्त करने की, तो मैं भी अपना अनुमान तो व्यक्त कर ही सकता हूं। सबसे पहले Onpassive में चल रहे कुछ कार्यकलापों पर बात कर लेते हैं, तब अच्छी तरह से समझ आ जाएगा कि हमें एप्पल मार्च अप्रैल तक मिल सकते हैं या नहीं। दोस्त, जैसे कि बताया जा रहा है कि हमारे बहुत सारे पेड प्रोडक्ट्स रेडी हैं। Onpassive के पास यूजर्स के करोड़ों डेटा भी मिल चुके हैं। इकोसिस्टम में भी इक्के दुक्के छोड़ के लगभग सभी फाउंडर्स माइग्रेट हो चुके हैं। लोग फ्री प्रोडक्ट ओमेल, ओनेट एंड ओ ट्रीम को यूज भी कर रहे हैं। बहुत सारे आने वाले प्रोडक्ट का जो रेडी भी है, कनेक्टिविटी कहीं ना कहीं से है O connect के साथ, और O connect को लॉन्च करने के लिए, उसे लाइव कर देने के लिए उस पर जबरदस्त वर्क भी चल रहे हैं। यानी यह कभी भी लॉन्च हो सकता है और पूरे 1 लाख कैपेसिटी के साथ पूरे वर्ल्ड में धमाल भी मचा सकता है। अब कभी भी लॉन्च का मतलब क्या, फरवरी में, मार्च में या फिर अप्रैल में? जैसे कि पूर्व में बताया गया है कि O connect 3 फेज में लॉन्च होगा, first phase January and last phase March, शायद 15 मार्च तक। दोस्त, अगर इस हिसाब से देखा जाए तो इस बीच O connect के साथ साथ कुछ और भी पेड प्रोडक्ट्स रिलीज होंगे। आपका referral link, pay plan and package plan भी आ जाएगा। ई केवाईसी के भी ऑप्शन आ जाएंगे। इसके बाद का प्रोसेस क्या एप्पल मिलने वाला नहीं होगा? बार बार ये कहा जाता है कि हम नेक्स्ट फेज में इंटर करने वाले हैं, तो आखिर नेक्स्ट फेज है क्या? यही तो है O connect का रिलीज होना, रेफरल लिंक मिलना और पे स्ट्रक्चर का आना एंड प्रोडक्ट पैकेज के वाई करने का शुरुआत होना एंड ई केवाईसी कंप्लीट होने के बाद एप्पल का मिलना। मेरे समझ से तो यही है नेक्स्ट फेज। दोस्त, अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो फरवरी मार्च में ही हमारे उत्साह सातवें आसमान पर होंगे, क्योंकि इस बीच बहुत सारे कुछ हमें देखने को मिल सकता है।
अरे ये सब तो 2022 लास्ट तक में ही हो जाना चाहिए था, बट टेक्निकल चीजें हैं। किसी भी आईटी प्रोडक्ट को मार्केट लेवल पर रिलीज होने से पहले उसे टेस्टिंग ट्रायल के कई सारे फेज से गुजरना होता है। अब एक सवाल यहां और उठता है जो अधिकांश फाउंडर्स करते भी हैं कि जब तक फाइनल टेस्टिंग कंप्लीट नहीं हो जाता है तब तक जरूरत भी क्या है किसी चीज के लॉन्च होने का डेट देने का। बात सही है, पर कभी-कभी लगता है कि सब कुछ परफेक्ट हो गया है, इसके लॉन्च होने का डेट दिया जा सकता है, डेट दे भी दिया गया, तब तक उसके कुछ बग्स, कुछ एरर, कुछ नए इश्यूज नजर आने लगे। अब उन्हें टेक्निकल टीम द्वारा सही करते करते कुछ ना कुछ तो समय लग ही जाना है। बट अब सब कुछ लगभग Final स्टेज में चल रहा है। अब क्वार्टर Final, सेमीफाइनल नहीं होना है। अब मानकर चलिए कि चाहे जब भी होगा, जो भी होगा, वह Final ही होगा। और जिस हिसाब से O connect को लॉन्च करने की तैयारी चल रही है, कि आपको लगता है कि इसे लॉन्च होने में छह महीने या फिर एक साल का समय भी लगेगा? आप ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोच रहे होंगे, क्योंकि इसे लाइव करने के लिए तो दो चार महीने की बात कौन करे, सिर्फ आजकल आजकल हो रहे हैं। इससे तो यही लग रहा है कि हम बिल्कुल उम्मीद कर सकते हैं इसके नेक्स्ट मंथ में लाइव हो जाने का। और ये अगर सफलतापूर्वक लाइव हो गया तो समझिए Onpassive के नेक्स्ट फेज की शुरुआत हो गई। एंड नेक्स्ट फेज को कंप्लीट होने में अधिक समय नहीं लगना है। यहाँ तो फाउंडर्स इंतजार कर रहे हैं, अपना कॉन्टैक्ट लिस्ट तैयार करके बैठे हैं कि रेफरल लिंक मिले और हम इसे लोगों के बीच शेयर कर सकें, प्रमोट कर सकें। पैकेज खरीदने तक के लिए रेडी बैठे हैं, जो भी देर है बस पैकेज प्लान के आने की। हफ्ते दिन बीतते बीतते पता चलेगा सभी फाउंडर्स पैकेज बाई कर लिए। इतने अधिक बेताब है ये एप्पल मिलने को लेकर। बस Onpassive की तरफ से इन सब के रिगार्डिंग अनाउंसमेंट भर होने का देर है। फाउंडर्स को अपना टारगेट कंप्लीट करते देर नहीं लगना है। इसलिए मेरा मानना है कि हमें एप्पल के लिए 2024 का या फिर 2023 लास्ट का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। हमें मार्च अप्रैल से ही ये मिलने शुरू हो सकते हैं, ऐसा मुझे लग रहा है, अगर सब कुछ परफेक्ट रहा तो। होने को तो नेक्स्ट मंथ में भी बहुत कुछ हो सकता है, बस धैर्य रखें अपनी सफलता की शुरुआत होने तक। अब इसमें बहुत अधिक समय नहीं लगना है, बस इतना मानकर चलिए हजारों हजार करोड़ रुपए खर्च हो रहे हैं कंपनी के Onpassive को बिल्कुल सही तरीके से मार्केट लेवल पर ला देने के लिए। हमसे अधिक चिंता कंपनी को है रेवेन्यू जनरेट करने की। हमने तो सिर्फ सौ डॉलर लगाए हैं तो इतने अधिक बेचैन है एप्पल को लेकर, जिसने हजारों हजारों करोड़ रुपए Onpassive को Onpassive बनाने में इन्वेस्ट कर दिए हैं और कर रहे हैं। आपको क्या लगता है वे हाथ पे हाथ धरे बैठे होंगे? उनके अंदर बेचैनियां नहीं होगी रेवेन्यू जनरेट करने को लेकर, जबकि मार्केट से एक भी पैसे नहीं जा रहे हैं Onpassive को। दोस्त नेक्स्ट वीक ही बहुत कुछ हो सकता है, बस वेट करें एंड बैक ऑफिस चेक जरूर करते रहें, वहां सारे नए इंफॉर्मेशन मिलते हैं हमें। बहुत जल्दी जिंदगी बदलने शुरू होंगे हमारे। अब यह शुरुआत नेक्स्ट मंथ से होता है या मार्च अप्रैल से, बस इसके ऑफिशियल अनाउंसमेंट भर होने का देर है, उसका इंतजार करें।